फ्रेंड्स, ये जो आज मैंने लड्डू बनाए हैं, पहले मैं क्या करती हूँ, बच्चों को खिला के इसका लेती हूँ फीडबैक, उसके बाद मैं आपके साथ ये रेसिपी शेयर करूँगी। ये बहुत ही यमी लड्डू है, मैंने एक खा के देख लिया है। ये देखो क्या बना है, खा के बताओ।
Til ke laddu
हम्म।
बहुत अच्छे बने हैं।
Hello friends, welcome to my channel GRAVYgalli. ये आज ही मैंने देसी घी निकाला है और इसके नीचे का जो बचा हुआ khoya है, इससे आज मैं बनाऊंगी लड्डू, तिल वाले लड्डू आज मैं इससे आपको बना के दिखाऊंगी। और ये जो khoya है बिल्कुल भी ना तो खट्टा है, ना ही इसमें किसी भी तरह की स्मेल है, प्योर khoya है इस वक्त ये। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ मैंने तिल ले लिए हैं जिनको मैंने माइक्रोवेव कर लिया है दो मिनट, और इसको आप एक मिनट चलाएं और फिर अलट पलट के फिर एक मिनट चला दें। ये एक कढ़ाई में मैंने गुड़ लिया है। आप, आप चाहें तो बिना पानी के भी इसको हल्की सी कढ़ाई गरम करके मेल्ट कर सकते हैं, या फिर आप इसको कद्दूकस करके भी लड्डुओं में यूज़ कर सकते हैं। उसमें आपको गरम करने की या पकाने की ज़रूरत नहीं है। ये मैंने जो तिल थे ये ठंडे हो गए हैं, थोड़े से क्रिस्पी हो गए हैं। अब इसको मैं बस हर हल्का सा माइक वो कर लूँगी, मिक्सी कर लूँगी, जिससे दरदरे से हो जाएं। अब एक तरफ ये मैंने जो थोड़ा सा पानी डाल के पकने के लिए रखा था, जो गुड़ था वो इसको मैं देखिए इस तरह से मेल्ट कर रही हूँ और इसमें झाग बनने शुरू हो गए, थोड़ा सा थिक होना शुरू हो गया। आप चाहे तो इसमें खाली इसको कद्दूकस करके और खाली बूरा मिला के भी आप ये लड्डू बना सकते हैं। और मैंने अब इसमें ऐड करी है आधा चम्मच सौंठ, क्योंकि khoya जो है वो थोड़ा सा ही है तो आधा चम्मच काफ़ी है, जस्ट फ्लेवर के लिए इसका थोड़ा सा स्वाद आ जाएगा। अब इसको थोड़ी देर और पकाना है। ये देखिए थोड़ी तो गाढ़ी हो गया है हमारा ये जो लड्डू का सिरप है, और बस थोड़ी देर ही हम इसे पकाएंगे। जो हमने सौंठ डाली है वो थोड़ी सी पक जाए और अपना फ्लेवर छोड़ दे इसमें। अब ये मैं इसमें मैंने ये khoya ऐड कर दिया है और गैस बंद कर दी है इस वक्त मैंने। और अब बस इस खोए को अच्छे से हम मिला लेंगे। इसको गैस ऑन करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि खोए में सिर्फ तेल है, पानी मॉइस्चर इसमें नहीं है इतना। और ये लड्डू थोड़े से ही बनेंगे तो हाथ के हाथ ख़त्म हो जाएंगे। ये मैंने इसमें डाल दिया है तिल जो मैंने मिक्सी किया था। आप इसमें चाहे तो Deccicated coconut जो या फिर सूखा नारियल कद्दूकस करके और अपनी पसंद के थोड़े से ड्राई फ्रूट भी ऐड कर सकते हैं, इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं। बट ये तो जस्ट थोड़ा सा ही मटेरियल का मैं बना रही हूँ। तो आप जैसे भी अगर आपके पास ज़्यादा है, अगर आप khoya बना रहे हैं तो आप ये सब डाल सकते हैं।
तो देखिए फ्रेंड, ये तैयार हो गए हैं Til ke laddu. लेकिन आपके साथ एक बात और शेयर करना चाहती हूँ। अगर आप चाहते हैं कि ये जो रेसिपी है, ये जो लड्डू हैं, हम फ्लेम फ्री लड्डू इनको बनाएं या फिर हम गैस का यूज़ ना करते हुए हम ये लड्डू बनाएं, तो या कभी बच्चों को भी थीम मिलता है कि विदाउट फ्लेम रेसिपी बनाइए, तो हम ये अपने बच्चों को भी स्कूल के लिए दे सकते हैं ये रेसिपी। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा कि ये जो मैंने मेल्ट किया था गुड़ को कढ़ाई में, आप इसको डायरेक्ट कद्दूकस कीजिए या फिर माइक्रोवेव में हल्का सा एक मिनट के लिए कद्दूकस करके माइक्रो कर लीजिए, तो ये सॉफ्ट हो जाएगा। अब इसमें आप ये जो mawa है, आ, कोई भी आप mawa ले लीजिए, या तो घर का या बाहर का, तो ये आप mawa इसमें ऐड कर सकते हैं, till ऐड कर सकते हैं और dry fruits ऐड कर सकते हैं, Deccicated coconut भी ऐड कर सकते हैं। तब ये लड्डू आपके बच्चे भी इजीली बना सकते हैं। और फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो आप इसको लाइक कीजिए। Thanks for watching.